Hello everyone and welcome back to the channel. तो आज की वीडियो में मैं आप लोग के साथ पांच ऐसे स्टॉक शेयर करने वाला हूं जिसका भी करंट मार्केट प्राइस सौ रुपये के नीचे चल रहा है और ये आने वाले टाइम पे टू एक्स से लेके फाइव एक्स तक हो सकते हैं, मतलब दो गुना से लेके पाँच गुना तक भी इनकी वैल्यू हो सकती है अगले पाँच से दस सालों में। ठीक है, तो लॉन्ग टर्म पर्पस के लिए हैं और बहुत अभी कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जो डिस्काउंटेड वैल्यू पे हैं और इन्हीं में से कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जो ऑल टाइम हाई पे भी चल रहे हैं। बट जैसे इनके फंडामेंटल्स जितने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं उनके हिसाब से इनकी वैल्यू अभी उतनी नहीं पहुंची है। सभी के सभी की जो वैल्यू है वो सिर्फ सौ रुपये के नीचे की वैल्यू है। ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे स्टॉक्स पूछ रहे थे कि कुछ ऐसे आप बता दो जो सौ रुपये के से नीचे के स्टॉक्स हो। लाइक अगर किसी के पास पचास हज़ार या एक लाख रुपए तक का लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है तो वो एम आर एफ तो लेगा नहीं पचास हज़ार के कैपिटल पे, या फिर पेज पेज इंडस्ट्रीज़ या फिर नेस्ले तो बाय करेगा नहीं। So that's why I am sharing these stocks with you guys. इनके फंडामेंटल्स भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा अभी स्क्रीन पे एक एक करके। ठीक है, पांच स्टॉक्स हैं, एक एक करके एक्सप्लेन करूंगा। Most important thing is this is not a financial advice. In stocks को मैं पर्सनली होल्ड कर रहा हूँ, that's why I am sharing with you also. And remember one thing as well कि मार्केट अभी ऑल टाइम हाई पे है। नाउ अगर आप अभी करेक्शन का वेट करोगे या फिर आप सोचोगे कि साइडवेज में ना हो जाए या फिर और रैली ना जाए, तो ये मैं अभी मार्केट का व्यू दे के सजेशन नहीं दे रहा हूँ, आ, क्योंकि हो सकता है मार्केट यहाँ से और ऊपर जा सकता है, निफ्टी ऑल टाइम हाई के आसपास है, हो सकता है थोड़ा सा नीचे भी आ जाए, छोटा सा करेक्शन भी आ जाए। तो मैं ये सब चीज़ें नहीं देख रहा हूँ, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ, जो रिकमेंडेशन दे रहा हूँ कि अगर आप ये स्टॉक्स को बाय करोगे तो अगले कम से कम पाँच साल के लिए बाय करोगे, तो उससे फिर फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जो इनकी वैल्यू है आज मार्केट इतना नीचे भी है और लेकिन फिर भी एक स्टॉक ऐसा है जो आज दस परसेंट ऊपर है। सो that's why मैं आपको अभी शेयर कर दे रहा हूँ। Now it depends on you कि आप उनको डिप्स में बाय कर सकते हो, एक साथ पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो, that totally depends on you guys. Okay, so let's start the video.
Okay traders, so let's start. So I am gonna share you three stocks, okay, under 100 rupees, three stocks under 100 rupees only. और let me clear कि इसका मैं जो टारगेट रख रहा हूँ, मिनिमम मैं रख रहा हूँ कि आप दो से पाँच और इवन अगर टेन इयर्स तक का अगर इस पर टाइम दे सकते हो तभी आप इस पर एंट्री बना सकते हो। By the way this is not a financial advice, let me clear it properly. लेकिन अगर मैं इन पे एंट्री बना रहा हूँ, so I thought why not like मैं आप लोग के साथ भी इनको शेयर करूँ। और बेसिकली इसमें स्मॉल फाइनेंस के दो स्टॉक्स हैं और एक रेलवे से रिलेटेड है। ठीक है, सो इनके प्राइस हैं ऑफकोर्स हंड्रेड रुपीज़ से नीचे हैं और जो मेरा इनका टारगेट है कि इनमें टू एक्स से लेके थ्री एक्स तक की ग्रोथ हमें दिखाई दे सकती है within next two years only. और अगर five to ten years hold रखेंगे तो उससे भी अच्छी ग्रोथ हमें कहीं ना कहीं दिखाई दे सकती दे सकती है आने वाले टाइम पे। But one thing to remember कि for example if you have one lakh rupees, okay, and if you want to invest in these all three stocks, so what you have to do is कि आज आप इस पे फॉर एग्जांपल ए स्टॉक में आप कर दो टेन थाउजेंड, बी स्टॉक में कर दो आप टेन थाउजेंड, सी स्टॉक में आप कर दो टेन थाउजेंड। ओके, तो आपने थर्टी थाउजेंड इन्वेस्ट कर दिया। अब आपको क्या करना है, अब आपको पूरा पैसा एक साथ नहीं डालना है। आपको फिर आप आज से तीन महीने बाद आप फिर से इसमें दस हज़ार डाल दो, इसमें फिर से दस हज़ार डाल दो, इसमें फिर से दस हज़ार डाल दो, ठीक है। तो इस तरीके से आपको डिप्स में बाय करना है। आपको kind of a S I P को फॉलो करना है, ठीक है। लमसम पैसा आपको इसमें नहीं डालना है। क्यों नहीं डालना है लमसम? क्योंकि market is all time high, Nifty all time high पे, of course it is trading at all time high, so that's why आपको थोड़ा सा डिप्स में पैसा डालने की, अगर आप S I P kind of a thing करोगे so that will be a good thing. Okay, और ब्लू चिप स्टॉक्स लाइक ये कोई भी ब्लू चिप स्टॉक नहीं है, पहले ही मैं बता देता हूँ, इन पे रिस्क भी थोड़ी सी ज़्यादा है। जो रिस्क ले सकता है वही इन्हीं स्टॉक्स को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करे। Okay, so let's start guys. So the first stock is UTKRCUSS small finance bank, U S F B इसका शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है। नाम यहाँ पे आप देख सकते हो, UTKRCUSS small finance bank. Recently I P O इसका आया था और अभी एक महीने भी इसका नहीं हुआ है लिस्टेड हुए, तो अभी इसके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। ऑलमोस्ट आप देखोगे तो ये फोर्टी रुपीज़ के आसपास के प्राइस पे I P O पे लिस्ट हुआ था और अभी इसका जो प्राइस है that is fifty rupees, मतलब अभी तक सिर्फ फाइव परसेंट का गेन इसने दिया है। और अगर हम इसको कंपेयर करते हैं like Ujjivan small finance bank से या फिर A U small finance bank से, तो उनके कंपैरिजन में बहुत स्लो प्रोग्रेस अभी इसने इतने दिनों में दी है। तो बहुत अच्छे चांस है अभी भी इस पर बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि ये एट्टी रुपीज़ से लेके हंड्रेड रुपीज़ तक के targets with in a year भी क्रॉस कर सकता है। By the way, this is not the financial advice, like I am just giving, um, I am just sharing my view कि मैं इस पे पर्टिकुलर अमाउंट इन्वेस्ट करने वाला हूँ, like, uh, few lakhs only, not enough. तो मेरा जो टारगेट रहेगा that will be around eighty to hundred rupees का मेरा टारगेट रहेगा। ऑफकोर्स लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन अगर कोई शॉर्ट टर्म में भी इसके साथ जाना चाहता है तो फिफ्टी रुपीज़ अभी करेंट मार्केट प्राइस चल रहा है। आप अगले एक साल तक भी होल्ड करते हो तो एट्टी टू हंड्रेड कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत जल्दी ये क्रॉस कर जाएगा। और मैं आपको अभी थोड़े से फंडामेंटल्स भी दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये क्वार्टरली रिजल्ट्स हैं, तो क्वार्टरली रिजल्ट्स पे अगर आप देखोगे तो मार्च 2022 से दिसंबर और ये क्वार्टर लास्ट थ्री क्वार्टर्स के रिजल्ट हैं। तो रेवेन्यू में आप देखोगे तो 536, 641, 691, मतलब स्लाइटली हमें क्या दिख रही है, ग्रोथ दिखाई दे रही है, ठीक है। डाउनफॉल हमें कहीं भी नहीं दिखाई दिया है, ग्रोथ कंटिन्यूसली दिखाई दे रही है इनके रेवेन्यू में। ऑफकोर्स अब रेवेन्यू बढ़ती है तो थोड़े से एक्सपेंसेस भी बढ़ जाते हैं। और जब मेन बैंकिंग सेक्टर के एनालिसिस करते हैं तो एक बात ध्यान रखिएगा हमेशा, that is gross NPA and net NPA. ये क्या होता है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, मतलब कि फॉर एग्जांपल अगर बैंक्स ने दस लोन दिए हैं तो उसमें से वापस रीपे लोन कितने लोगों ने किया है, so this is called the gross NPA. तो अगर हम देखते हैं तो ग्रॉस एनपीए मार्च 2022 में सिक्स परसेंट था, फिर घट के साढ़े तीन परसेंट हुआ और अभी थ्री पॉइंट टू थ्री चल रहा है। लेकिन एट द एंड जो नेट एनपीए निकल के आया है वो मार्च 2022 में 2.31 हुआ, फिर उसके बाद 0.72 हुआ है और देन 0.39, तो मतलब ऑलमोस्ट ज़ीरो के बराबर यहाँ पे इनका क्रॉस जो है नेट एनपीए निकल के आया। मतलब जितने भी ये लोन्स दे रहे हैं वापस पूरे रीपे लोन लोग इनको कर रहे हैं। अगर नेट एनपीए हाई रहता है तो इसका मतलब लोन डिफ़ॉल्ट्स हो रहे हैं। फॉर एग्जांपल आप पंजाब नेशनल बैंक देख लो, बैंक ऑफ इंडिया देख लो, जो, अ, लाइक गवर्नमेंट बैंक्स हैं, तो इनका नेट एनपीए हमेशा थोड़ा सा ऊपर रहता है बिकॉज गवर्नमेंट बैंक्स रहते हैं तो I don't know what happens there, but उनका नेट एनपीए प्राइवेट बैंक के कंपैरिजन में बहुत लो रहता है। और स्मॉल फाइनेंस बैंक इनके लोन अमाउंट भी छोटे-छोटे रहते हैं, सो दैट्स वाई रिकवर भी ये उतना ही जल्दी कर लेते हैं। So the second stock is Indian Railway Finance Corporation. Indian Railway Finance Corporation, अब इस कंपनी का काम क्या रहता है? बेसिकली ये पूरा फंड मैनेज करती है रेलवे का। अभी इसका जो प्राइस है वो सिर्फ 46 रुपीज़ के आसपास है। अभी कल के कल इसमें 12% से भी ज़्यादा की तेज़ी एक दिन में दिखाई दी है और इसके आईपीओ को ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। अभी 46 रुपीज़ का प्राइस है, तो इजीली ये 100 टू 150 जा सकता है नेक्स्ट बजट तक भी, जिस तरीके से इसमें मोमेंटम चल रहा है। एक दिन में इसने 12% का रिटर्न दिया। Now chances are very high कि बाइंग जिस तरीके से दिख रही है। अब यहाँ पे आप क्या देखोगे, just look at this buying zone, इन पे क्या इंडिकेट हो रहा है कि यहाँ से हैवी बाइंग हुई है, हैवी बाइंग यहाँ पे भी हुई है, उसके बाद भी कंसोलिडेट कर रहा था, ठीक है। लेकिन उसके बाद जब अब बाइंग आई है तो recently it got pumped up और 12% इन अ डे, और अभी भी चांसेस हैं कि 100 टू 150 बहुत जल्दी जा सकता है। बट अगर आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करो तो बहुत अच्छी वेल्थ भी आप इस पर कहीं ना कहीं बना सकते हो। नज़र डाल लेते हैं थोड़ा सा फंडामेंटल्स की तरफ। तो क्वार्टरली रिजल्ट्स हैं यहाँ पे पूरे, आप देखो तो 2020 से लेके 2000 मार्च 2023 तक के। तो आपको क्या देखेगा, just look at the number of sales, rapidly it is growing day by day, her quarter में इनकी ग्रोथ दिखाई दे रही है। और नए लाइक मैं पूरे पॉजिटिव पॉइंट्स की बात नहीं करूँगा, ऑफकोर्स अब जिनका टैक्स है, अब अगर आप देखो, sorry the profit before tax अगर आप देखोगे तो दैट इज़ डिक्लाइनिंग, 1600 करोड़, 1700, फिर वापस 1600, और जो मार्च का क्वार्टर है इसमें 1300 करोड़ है। अब कोई भी बिजनेस है तो उसमें ऐसा नहीं है कि हर, हर क्वार्टर में सेल्स हाई होंगी ही, कई बार चांसेस ऐसे आएंगे, कई बार ऐसा फेज आएगा कि एक दो क्वार्टर में सेल्स नीचे हो जाती है। बट अब 100 रुपीज़ के नीचे का स्टॉक है, रिसेंटली आईपीओ आया है, तो आप इजीली इसको होल्ड कर सकते हो। अगले 3 से 5 साल भी होल्ड करोगे बहुत अच्छे रिटर्न्स ये दे सकता है। बेसिकली इसका काम क्या है, फाइनेंस करना, जो भी, अ, लाइक पूरा पैसे का मैनेजमेंट करना रेलवे के लिए। The third stock is equitas small finance bank, one of my favourite small finance bank stock, Equitas small finance bank. Recently I am showing the growth, जिस तरीके से इनकी फ्रेंचाइजी काइंड ऑफ है, जितने इसके बैंक्स की ब्रांचेज ओपन हो रही हैं, <laughs> सॉरी टू से फ्रेंचाइजी, अब जिसकी इतनी ब्रांचेज जितनी ज़्यादा ओपन हो रही हैं, इट्स अनबिलीवेबल। मैं देख रहा हूँ इंदौर में, जबलपुर मेरे शहरों में लाइक बहुत तेज़ी से इसकी ब्रांचेज ओपन हो रही हैं। AU small finance bank के बाद अगर कोई सबसे ज़्यादा तेज़ी से ग्रोथ जा रहा है तो वो कहीं ना कहीं equitas small finance bank बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, ठीक है। अभी इसका अगर हम प्राइस देखते हैं तो that is trading around 89 rupees के अराउंड ट्रेड कर रहा है। और लास्ट ईयर से ही आप देखोगे तो 40 से डायरेक्ट ऑलमोस्ट 100% का रिटर्न ये ऑलरेडी एक साल में दे चुका है। अगर अभी भी किसी का लॉन्ग टर्म का व्यू है तो आप बाइंग इस जोन में बाइंग देखो आप कि कंटिन्यूसली हैवी बाइंग आ रही है। सिर्फ एक कैंडल ये इंडिकेट कर रही है, थोड़ी सी सेलिंग आई यहाँ पे, कल 4 से 5% डाउन था, बट उसके बाद कंटिन्यूसली कहीं ना कहीं बाइंग का सिनेरियो अभी भी बना हुआ है। तो करंट मार्केट प्राइस पे आप क्या कर सकते हो, आप इसको डिप्स में बाय कर सकते हो। For example if you want to invest 1 lakh rupees तो आप क्या कर सकते हो, 25 you can invest today, 25 you can invest after 1 month, 25 you can invest after 3 months. तो इस तरीके से डिप्स में आप इसको बाय कर सकते हो। क्वार्टरली रिजल्ट्स पे अगर हम थोड़ी सी नज़र डालते हैं तो रेवेन्यू इज़ ग्रोइंग रैपिडली। 721 करोड़ था जून 2022 में, तो जून 2023 में 1200 करोड़, मतलब 500 करोड़ का हमने एक्स्ट्रा रेवेन्यू देखा है within a span period of two, uh, three years, okay. और अगर हम देखें डायरेक्टली इनका जो नेट एनपीए है तो नेट एनपीए आप देखोगे तो 1.5, 1.5, 2.2, 1.8, तो 1.8 मतलब इसमें दिखाई क्या दे रहा है कि नेट एनपीए को ये अपने बहुत बेटर कर रहे हैं, जो कि पहले 1.5 था, फिर 1.7, लाइक धीरे धीरे बीच में ऊपर भी गया, 2.38 और 2.46 भी गया, 2.47 इनका हाईएस्ट गया, लेकिन उसके बाद 1.7 आया, 1.97, फिर 1.82 आया, 1.21, नाउ 1.18%। तो मतलब नेट एनपीए इनका डाउन हो रहा है। So that's the good thing कि जितना ज़्यादा नेट एनपीए कम हो that's the good thing, okay. और अगर हम इनके जो है प्रॉफिट बिफोर टैक्स को भी देखते हैं, पीबीटी को भी, तो उसमें से भी हमें क्या दिख रहा है, अच्छे नंबर्स इन्होंने मेंटेन किए हैं पिछले क्वार्टर से। So that's a good thing. Of course कि अब ग्रोथ नहीं आई है यहाँ पे, लेकिन ओवरऑल अगर आप, मैं वही बोल रहा हूँ आपसे कि अगर 74 करोड़ से डायरेक्टली ये सीधा सीधा जंप कर रहे हैं three X three in a three year, in a span in a span of 3 years, that's a good thing about the small finance bank. और अभी ये ग्रोइंग स्टेज में है तो of course in the future of course they will gonna grow, okay.